जय हिंद दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अब आप सोच रहे होंगे कि आज की इस वीडियो को मैंने खास क्यों बोला, तो आप सभी को बता दें दोस्तों कि इंडियन आर्मी की हिस्ट्री में शायद ये पहली बार होगा जो 33 डिस्ट्रिक्ट्स की जो रैली भर्ती है वो एक साथ होनी है। तो आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि इस भर्ती में जो है वो कितनी वैकेंसीज निकली हुई हैं। और ये जो वैकेंसीज हैं दोस्तों सभी पोस्ट के लिए हैं, इसमें ऐसा नहीं है कि किसी एक पोस्ट के लिए निकली हुई है। मतलब आर्मी में सोल्जर GD से लेकर clerk, technical, nursing assistant, tradesman और जो भी ट्रेड्स की भर्ती है पूरी की पूरी ट्रेड्स पर एक साथ भर्ती निकली है। और यहाँ पर 33 डिस्ट्रिक्ट्स की भर्ती निकली हुई है, एक साथ 33 यानी कि 33 डिस्ट्रिक्ट्स एक साथ भर्ती होंगी। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है और शायद मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि मैंने आज तक भी ऐसी नोटिफिकेशन नहीं देखी, ठीक है, आज तक मैंने ऐसी नोटिफिकेशन नहीं देखी कि 33 डिस्ट्रिक्ट्स के लिए एक साथ भर्ती का मौका आर्मी ने दिया है। तो इस बार आपके लिए मौका मिला है, तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना और हमारे Channel पर अगर नए हैं, Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो आप ये नोटिफिकेशन देख लीजिए। यहाँ पर दोस्तों पूरी नोटिफिकेशन दी गई है, यहाँ पर एक एक डिटेल में बहुत बड़ी नोटिफिकेशन निकल के आई है। मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों ये करीब 27 पेज की नोटिफिकेशन है और यहाँ पर इस भर्ती से रिलेटेड एक एक जानकारी आपको बिल्कुल सही से दी गई है। तो सबसे पहले हम दोस्तों आज शुरू करते हैं अपनी वीडियो को पीएफटी यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट से, ठीक है। तो फिजिकल में आपको बता दें कि यहाँ पर दोस्तों चार तरह के आपके फिजिकल में टेस्ट होते हैं। नंबर वन रनिंग होती है, नंबर टू बीम होते हैं, नंबर थ्री नाइन फीट डिच और number four zigzag balance. Nine feet ditch और जिगजैग बैलेंस आपके लिए ओनली क्वालिफाई करनी होती है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाता है। उसके बाद में रनिंग और पुलअप्स के आपको दिए जाते हैं मार्क्स। तो ध्यान से समझिएगा कि आप कितने पुलअप्स मारेंगे और कितने अपनी कौन से ग्रुप में और कितने टाइम में अपनी रनिंग पास करेंगे तो आपको कितने मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, अगर आप समझेंगे तो आपको बिल्कुल आज ये जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएगा कि आर्मी में जो फिजिकल के नंबर मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं रनिंग। तो 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी आपकी और उसके लिए अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर पास कर देते हैं तो आपको ग्रुप वन अलॉट किया जाएगा और ग्रुप वन वालों के लिए दोस्तों मिलते हैं 60 मार्क्स। तो आपको 60 नंबर की जो रनिंग होती है उसमें आपको फुल मार्क्स मिल गए, कितने, 60। अब बा-, अब बात करते हैं दोस्तों ग्रुप सेकंड की। तो 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड के बीच में अगर आपकी रनिंग कंप्लीट होती है तो आपको अलॉट किया जाएगा ग्रुप सेकंड, जिसके लिए आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे। यहाँ पर आपके 12 मार्क्स कट गए।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर पुलअप्स की। तो अगर आप दस पुलअप्स मारते हैं तो आपको फुल मार्क्स दिए जाते हैं चालीस मार्क्स, ठीक है। नौ पुलअप्स में आपको थर्टी थ्री मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में आठ पुलअप्स में आपको ट्वेंटी सेवन और सात पुलअप्स में आपको ट्वेंटी वन, छः पुलअप्स में आपके लिए सिक्सटीन मार्क्स, और अगर आप छः से कम पुलअप्स लगाते हैं तो आप फेल हो जाएंगे। तो एक बात आपको बता दें यहाँ पे कि अगर आप छः पुलअप्स भी लगाते हैं, कुछ कैंडिडेट्स बच्चे ऐसे होते हैं जिन पे ज़्यादा पुलअप यानी कि बीम होती हैं जो नहीं लगती हैं, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप आर्मी में छः पुलअप भी लगा देते हैं, मतलब छः बीम लगा देते हैं, तब भी आप पास हो जाएंगे। बस आपको नंबर कम मिलेंगे, चालीस की जगह सिक्सटीन नंबर मिलेंगे। फिर आपके लिए रिटन एग्जाम में मेहनत करनी होगी और अपने जो है वो नंबर उधर खींचने होंगे, तभी आपका जो है मेरिट में नंबर आ पाएगा, ठीक है। तो फिजिकल तो हो गया दोस्तों। अब आपको बता दें कि यहाँ पर कौन कौन से ट्रेड्स की जो भर्ती जो है वो भर्ती निकली हुई है। यहाँ पर दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दिया गया है कि आपको कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना है। तो ये जो नोटिफिकेशन है इसको मैं अपने Telegram Channel पे डाल दूंगा, जिसमें आप इसको डाउनलोड करके और आप देख सकते हैं। अपने मोबाइल से ही आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। बिल्कुल सही तरीके से इसमें बताया गया है कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होंगे। तो 19 जनवरी 2021 से 17 फरवरी 2021 के बीच में आपके जो है वो रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएंगे। 19 जनवरी से 17 फरवरी 2021 के बीच में आप इंडियन आर्मी की official website www.joinindianarmy.nic.in पर जाके लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद में स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि आप लॉगिन करेंगे उसके बाद में आपको क्या करना है, ठीक है। अभी चलते हैं दोस्तों हम यहाँ पर कौन कौन से ट्रेड्स की जो है वो भर्ती निकली हुई है वो आपको बता देते हैं। जैसे कि मैंने वीडियो को शुरुआत में ही बताया दोस्तों कि यहाँ पर कौन कौन से ट्रेड की भर्ती के लिए क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, पूरी की पूरी डिटेल दी गई है। तो सबसे पहले आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पे जो भर्ती है दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। तो ये जो भर्ती है ये दोस्तों सभी ट्रेड्स के लिए दी गई है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर soldier technical, soldier technical ammunition examiner, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों आपका यहाँ पर दिया गया है सोल्जर Nursring Assistant एएमसी में, उसके बाद में दोस्तों सोल्जर Tradesman ऑल आर्म्स, उसके बाद में दिया गया है यहाँ पर सोल्जर Clerk और स्टोर कीपर, ठीक है। तो पूरा का पूरा यहाँ पर दोस्तों आपके लिए जो है वो जो आर्मी के ट्रेड्स हैं सभी में भर्ती निकली हुई हैं। तो इनके बारे में जो आपकी इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है बताने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप ये जानना चाहते हैं, जैसे कि अभी आपको पता है कि आर्मी में जो हाइट और वेट का कॉम्बिनेशन है उसको एज के हिसाब से कनेक्ट कर दिया गया है। तो पहले आपका जैसे 50 केजी वजन मिनिमम अनिवार्य होता था, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अभी आपका मिनिमम और मैक्सिमम वजन के लिए कैटेगराइज्ड कर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को डिटेल में चाहते हैं कि मैं आपके लिए आर्मी में किस प्रकार से वेट लिया जाता है, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपके लिए इसके लिए स्पेशल वीडियो एक बनाकर जरूर दूंगा। तो जल्दी जल्दी दोस्तों दोस्तों मैं आपके लिए ये बता देता हूँ, पहले यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशन, कौन सी ट्रेड के लिए आपको क्या एजुकेशन, क्या हाइट वेट की ज़रूरत होगी, उसके बाद में मैं आपके लिए बताऊंगा कि ये जो भर्ती है वो 33 कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते जरूर रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें, और अगर Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सबसे पहले सोल्जर Technical की बात करते हैं, जिसके लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल होगी। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए, और आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। आप सभी ने अगर पहले आर्मी की नोटिफिकेशन देखी हो तो आपको पता है यहाँ पर वेट का कॉलम भी आता था 50 केजी, लेकिन अभी आर्मी में आर्मी ने हाइट के साथ में आपका मिनिमम और मैक्सिमम वेज को कैटेगराइज कर दिया है। तो अगर आप वो वीडियो चाहते हैं बिल्कुल डिटेल में आप पता करना चाहते हैं कि आपकी एज इतनी है, हाइट इतनी है, तो आपको कितना मिनिमम और कितना मैक्सिमम वेट लागू है, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर ट्वेल्व टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, और physics, chemistry, math plus English आपके पास में सब्जेक्ट होना जरूरी है। ठीक है, इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर सोल्जर Nursring Assistant है, इसके लिए भी आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी sixty five one sixty five centimetre, chest आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर, और आपके पास में जो सब्जेक्ट हैं टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट में physics, chemistry, biology and English होना जरूरी है। ठीक है, उसके बाद में सोल्जर जनरल ड्यूटी में आपके पास में जो एज लिमिट है वो आपकी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में, और आपकी हाइट एक सौ छियासठ सेंटीमीटर और आपका जो चेस्ट है वो 77 centimetre plus 5 centimetre expansion के साथ में होना जरूरी है। टेन प्लस टू पास होना चाहिए। मार्क्स कोई भी सब्जेक्ट कोई भी मैटर नहीं करता है GD के लिए, आप किसी भी सब्जेक्ट से पास हो, 45% ओवरऑल मार्क्स और 33% आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में मार्क्स कम नहीं होने चाहिए। इस तरह से सोल्जर Tradesman की है दोस्तों टेंथ पास और एट्थ पास, इसके लिए भी आपके लिए क्लास टेंथ सिंपल पास होना जरूरी है और क्लास एट पास आपको सिंपल जरूरी है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो है सोल्जर Clerk. तो Clerk के लिए आपकी जो हाइट है वो एक सौ बासठ सेंटीमीटर लेते हैं, एज आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल और एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। उसके बाद में आपका जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर, इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, 60% मार्क्स होना चाहिए ओवरऑल, और किसी भी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बता दें कि ये जो भर्ती है वो कौन से स्टेट के लिए निकली हुई है, कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए निकली हुई है, और इस भर्ती में आपकी जो ये भर्ती कब से कब तक होगी। तो सबसे पहले देख लें आप कि ये जो भर्ती है वो 5 मार्च 2021 से 24 मार्च 2021 के बीच में होनी है at Telangana sport sports school Hakimpet Telangana. तो ये भर्ती है दोस्तों तेलंगाना में। अब मैं आपसे बोल रहा था कि यहाँ पर 33 डिस्ट्रिक्ट्स की भर्ती एक साथ है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आर्मी रिक्रूटिंग रैली Under the aegis of headquarter recruiting zone Chennai will be conducted by Army Recruiting Office Secunderabad from 5 March 2021 to 24 March 2021 at Telangana Sports School Hakimpet Telangana to enroll eligible candidates into the army from 33 districts of Telangana state. मतलब तेलंगाना, फुल तेलंगाना के लिए ये भर्ती है दोस्तों। तेलंगाना की 33 डिस्ट्रिक्ट्स के लिए यहाँ पर जो है वो भर्ती निकाली गई है। तो 5 मार्च से 24 मार्च 2021 के बीच में भर्ती होगी। अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आपको इस भर्ती से रिलेटेड मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के।